SD Sacchi kahaniyan पर आप सभी का स्वागत है। मेरे अंदर ऐसी बातों ने जन्म ले लिया था जिसे मैं चाह कर भी नहीं निकाल पा रही थी और मुझे लोगों की बातों ने इस तरह घायल कर दिया था कि मैं अपने बारे में सोचने और समझने की ताकत को ख़त्म कर चुकी थी। इसलिए मैं अपने बारे में कुछ अच्छा सोच ही नहीं पा रही थी और ये सोच कर तय कर लिया था कि अब मेरे साथ कुछ अच्छा होने वाला भी नहीं है। जब माँ ने अपने बारे में मुझे बताया तो उस बात को भी मेरे दिमाग ने उल्टी दिशा में ले लिया था। मेरी माँ को इस बारे में पता नहीं था कि मेरी बच्ची मेरे इस बात को भी उल्टे मतलब में ले जाएगी। और अब मैं अठारह साल की थी और मेरी शादी एक इक्कीस साल के लड़के से तय हो रही थी, मगर मुझे एक साठ साल के बुढ़े से इश्क हो गया था जिसकी पहले चार पत्नियाँ मर चुकी थीं। सब लोग कहते हैं कि उसकी चारों पत्नियाँ उसके अत्याचार की वजह से मारी गई हैं, मगर मुझे यकीन नहीं आया। मैंने उस बुढ़े से शादी कर ली। शादी वाली रात बुढ़ा कमरे में आया तो उसके हाथ में ऐसी चीज़ थी जिसे देखकर मेरी आत्मा तक कांप कर रह गई थी। मेरे अब सुनिए मेरी पूरी कहानी। मैं अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी और पापा के देहांत के वक्त मेरी उम्र अठारह साल की थी। मैं बहुत सीधी सादी लड़की थी। अगर मैं यूँ कहूँ कि मैं तो बिल्कुल भगवान की गाय थी तो ये भी बात बिल्कुल गलत नहीं होगी। मेरी माँ ने मेरी परवरिश बहुत अच्छे तरीके से की थी और दोस्ताना माहौल में की थी। मेरे घर का इतना अच्छा माहौल था तो मुझे ज़्यादा दोस्तियाँ करने के भी शौक़ नहीं था। मेरी दो ही सहेलियाँ थीं, मैं उनके घर भी आया जाया करती थी और वे अक्सर मेरे घर आकर खेला करती थीं, मगर मुझे नहीं पता था कि मेरे रिश्तेदार कौन हैं, क्योंकि हमारे घर में कोई नहीं आता जाता था। एक दिन मैंने पापा से पूछा तो वह कहने लगे, अभी तुम अंधेरे में हो, तुम्हें कुछ नज़र नहीं आएगा। जब मेरा देहांत हो जाएगा हर तरफ रोशनी फैल जाएगी, तुम्हें सब कुछ साफ साफ नज़र आने लगेगी। पापा की ये बात सुनकर मैं बिल्कुल परेशान हो गई थी। आज तो बहुत धूप निकली थी, फिर न जाने वह ऐसी बातें क्यों कर रहे थे। मैंने पापा का हाथ पकड़ लिया और मैं बोली, पापा दिन का टाइम है, हर तरफ रोशनी है, फिर आप अंधेरे की बात क्यों कर रहे हैं? मेरी बात सुनकर पापा की आंखों में आंसू आ गए थे। वे कहने लगे, मेरी नज़र कमज़ोर हो गई है, मुझे हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नज़र आता है। पापा की बातें सुनकर मैं रोने लगी थी। मुझे ये सब अच्छा नहीं लग रहा था। पापा को थोड़ी तो दया आनी चाहिए थी। इस दुनिया में मेरे पापा के अलावा मेरा और मेरी मम्मी का था ही कौन। उन्होंने अपनी बेटी के सामने अपनी मौत की बात की थी। मैं बहुत डर गई थी। पापा ने मेरे माथे पर चूमा था और कहने लगे, तुम भी छोटी छोटी बातों पर परेशान हो जाती हो, चुप करो, कुछ नहीं हुआ मुझे। मैं रोती चली गई थी। पापा मुझे अपने साथ पार्क में ले गए थे। पार्क में जाकर मेरा दिल थोड़े समय के लिए तो बहल गया था, मगर पापा के कहे हुए शब्द जैसे मेरे दिमाग में छप कर रह गए थे। अब मैं हर टाइम अपने पापा की लंबी उम्र की प्रार्थनाएं करती थी। एक दिन मैंने अपनी सहेली संध्या से इस बारे में बात की तो उसने मुझे और ज़्यादा डरा दिया था। वह कहने लगी, मरने वाले को पहले ही अपनी मौत के बारे में पता चल जाता है। मुझे तो लगता है तुम्हारे पापा अब ज़्यादा दिन जिंदा नहीं रहेंगे। मैं तो अब फूट फूट कर रोने लगी थी। तब मैं बहुत छोटी सी थी, सिर्फ पाँचवीं क्लास में पढ़ती थी। पापा को इस बात का अंदाज़ा ही नहीं था। वह बात जो उन्होंने जज्बात में होकर मुझसे कही थी, उसने मुझे किस तरह डरा दिया था। वक्त यूं ही बीतता गया और जब मैं पंद्रह साल की हो गई तो एक दिन पापा को हार्ट अटैक आने की वजह से उनकी मौत हो गई थी। इस दुनिया में पापा के अलावा मेरा और मेरी माँ का था ही कौन। हम दोनों टूट कर रह गए थे। मोहल्ले वालों ने पापा के देहांत के बाद मोहल्ले के पंडित जी को उनके क्रियाक्रम के लिए बुला लिया था। पापा की अर्थी के पास बैठकर मैं बहुत रो रही थी और फूट फूट कर रोने लगी थी। मेरी माँ ने बाहर मंदिर में ऐलान करवा दिया था। थोड़ी ही देर में बहुत से अजनबी चेहरे पापा की अर्थी के पास आकर बैठ गए थे और फूट फूट कर रोने लगे थे। मैंने मम्मी से पूछा, ये कौन लोग हैं? तब मम्मी ने एक बूढ़ी सी औरत की तरफ इशारा करके कहा, ये तुम्हारी दादी हैं। उनके साथ दो औरतें और भी थीं। उनके बारे में मम्मी ने बताया कि वे दोनों तुम्हारी बुआ हैं। तब मुझे पता चला कि हमारे मोहल्ले के पीछे जो मोहल्ला था वहीं पर ये सब लोग रहते थे। मगर पापा की ज़िंदगी में उन्होंने कभी भी हम लोगों से मेल मिलाप नहीं किया था। वह तीनों एक दूसरे के गले लगकर रो रही थीं, जबकि मैं और मेरी माँ दूसरे को सहारा दे रही थी। मेरे पापा के क्रियाक्रम के बाद वह औरतें वापस चली गई थी। तब पापा के शब्द मेरे कानों में गूंज रहे थे। उन्होंने ठीक ही तो कहा था कि अभी बहुत अंधेरा है, पापा की मृत्यु के बाद मुझे रास्ता नज़र आ जाएगा। ऐसे टाइम मोहल्ले वालों ने हमारा बहुत साथ दिया था। तीसरे दिन वे तीनों औरतें फिर से हमारे घर आ गई थी। मेरी दादी फूट फूट कर रोती जा रही थी और साथ साथ ये भी कह रही थी, अच्छा होता अगर दीपक अपनी बेटी की शादी अपनी ज़िंदगी में करके चला जाता। एक तो इतना बेढंगा सा शरीर, ऊपर से काली, न जाने इसका कहाँ रिश्ता होगा और कौन इससे शादी करेगा। लड़की ज़रूर तुम्हें बदनाम करके रख देगी। मैं ये बातें सुनकर बहुत परेशान हो जाती थी। तब मम्मी मेरे सर पर हाथ रखकर कह देती, ऐसे लोगों की बातों को सर पर सवार नहीं करते। मेरे दोनों बुआ मुझे देखकर मुंह बना लेती थी। मुझे उनसे बहुत डर लगने लगा था। मैं चाहती थी वो बस जल्दी से हमारे घर से चली जाए, मगर वे अब बार बार हमारे घर आती जाती रहती थी। वे अक्सर कहती, ये लड़की तो शक्ल से ही खतरनाक लगती है, ऐसे लगता है हमारे बेटे का नाम खराब करके रखेगी। एक दिन मेरी दादी मेरी मम्मी से कहने लगी, अपनी बेटी की शादी जिस तरह जल्दी हो कर दो, मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरे बेटे का नाम खराब हो। मम्मी बहुत दिनों तक ये सब बर्दाश्त करती रही। अब उनकी भी बस हो गई थी। वे कहने लगी, मेरे पति ने अपनी बेटी की परवरिश बहुत अच्छी की है, आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। जब आप मेरे पति के जीते जी हमारे घर नहीं आई तो अब क्यों आती जाती हैं? मम्मी की बात सुनकर तो उन तीनों ने मेरी माँ पर हमला कर दिया था। उन्होंने मेरी माँ को बहुत सी बातें सुनाई थी। मम्मी रोने लगी थी। फिर वे तीनों उठकर चली गई। तो मैं बोली, मम्मी मेरी दादी ने मुझ पर ऐसी कौन सी कमी देख ली है जो कहती हैं कि मैं अपने बाप का नाम खराब कर दूंगी। मम्मी ने मेरे सर पर हाथ रख दिया और बोली, तुम लोगों की बातों को दिमाग पर सवार मत किया करो। तुम्हारे पापा की तुम्हारी दादी से और बुआ लोगों से नहीं बन सकी तो हमारे से क्या बनेगी। मुझे उम्मीद है कि आज के बाद हमारे घर वे लोग कभी नहीं आएंगे। मम्मी की बात सुनकर मेरे दिल को तो तसल्ली हो गई थी। मम्मी की बात सच साबित हुई थी। उस दिन के बाद ना तो कभी दादी हमारे घर आई थी और ना ही बुआ लोग। मगर अब कुछ अजीब सा होने लगा था। हमारे घर के मोहल्ले की औरतों ने भी आना जाना हमारे घर छोड़ दिया था। मेरी सहेलियां भी हमारे घर नहीं आती जाती थी। एक दिन मैंने मम्मी से इस बारे में बात की तो वह कहने लगी, तुम खुद अपनी सहेलियों के घर चली जाया करो। मेरी सहेलियों का घर हमारे घर से पास ही में था। मैं अकेले ही चली गई थी। मैंने उसके घर के दरवाजे पर जा पहुंची थी। उसकी माँ ने दरवाज़ा खोला था। मैंने उनको नमस्ते की और उनके पाँव छुए और कहा, आंटी बरखा कहाँ है? वह इतने दिनों से हमारे घर क्यों नहीं आती जाती? आंटी दरवाजे के सामने ही जमकर खड़ी हो गई थी। वह बोली, बरखा अब तुम्हारे घर कभी नहीं जाया करेगी, तुम दोनों की दोस्ती ख़त्म हो गई है। मैं बहुत हैरान हुई, बोली, आंटी आप ये क्या कह रही हैं, ऐसा भी क्या हो गया है? आंटी ने मुंह बना लिया और बोली, हम शरीफ लोग हैं, हमारे पास इज्जत के सिवा कुछ भी नहीं है। मेरी बेटी तुम्हारे साथ रहेगी तो वह भी बदनाम हो जाएगी। मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैं बोली, आंटी भगवान ना करे आप ये कैसी बातें कर रही हैं। आंटी कहने लगी, मैं तो साफ साफ कह रही हूँ, तुम्हारी दादी सबको कहती फिर रही है कि तुम कोई ना कोई गुल खिलाकर रहोगी, इस वजह से हमने अपनी बेटी को तुमसे दूर कर लिया है। और मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह सकी थी, इसलिए रोती हुई अपने घर आ गई थी। मम्मी ने मुझे देखा तो कहने लगी, क्या हुआ बेटी, तुम रो क्यों रही हो? मैंने मम्मी को सारा किस्सा बताया। उनको बहुत गुस्सा आया था। वह कहने लगी, भगवान की धुतकार होगी उन लोगों पर, उन औरतों पर जो मेरी मासूम बेटी के पीछे हाथ धोकर लग गई हैं। मैं बहुत उदास रहने लगी थी। पापा के देहांत के बाद मोहल्ले वालों ने माथे पर आंखें रख ली थी। हम दोनों माँ बेटी बिल्कुल अकेली रह गई थी। मुझे किस जुल्म की सज़ा मिल रही थी जो मैंने कभी किया भी नहीं था। मुझे तो इन बातों की इतनी समझ भी नहीं थी। खैर मम्मी अब हर टाइम परेशान रहने लगी थी। हम दोनों घर में ही कैद होकर रह गई थी। यूं ही वक्त गुजरता चला गया था। अब मोहल्ला इस तरह घुटन भरा हो गया था। यहाँ पर ज़्यादा रहना नामुमकिन सा लगने लगा था। मम्मी ने मेरी आंखों की उदासी महसूस की तो वह घर से बाहर जाने लगी थी। मैंने उनसे पूछा था कि आप कहाँ गई थी, तो वह कहती हैं कि मैं एक काम से गई थी। करीब एक हफ्ते के बाद मम्मी मेरे पास आ गई और कहने लगी, बेटी अपना सामान पैक करो, हम इस घर को और इस मोहल्ले को छोड़कर जा रहे हैं। मम्मी हम कहाँ जाएंगे? मम्मी ने मेरे सर पर हाथ रख दिया था और बोली, बेटी संध्या, भगवान इस ज़मीन पर जितने लोग हैं उन सब के लिए हैं, इसलिए भगवान ने हमें रास्ता दिखाया है। हमें कहीं ना कहीं तो रहने का ठिकाना मिल ही जाएगा। फिर हम दोनों वह घर छोड़कर दूसरे शहर में शिफ्ट हो गए थे। मम्मी ने ये घर किराए पर ले लिया था। ये घर छोटा सा दो कमरों का, एक किचन और फिर बाथरूम, छोटा सा आंगन भी था।
मैं एक दिन मम्मी से बोली, हम इस घर में क्यों शिफ्ट हुए हैं? तब मम्मी कहने लगी, मुझे लोगों की बातों से बहुत डर लगने लगा था, वहाँ हर कोई तुम्हें बदनाम करने लगा था, इसलिए हम यहाँ आ गए हैं। मैं चुप रही। मम्मी को इस बात का पता कहाँ था। जो बातें मैं कई सालों से सुनती आ रही थी उस बात ने तो मेरे दिमाग पर एक गहरा छाप छोड़ दिया था। वह मोहल्ला बदलने से तो कभी नहीं जाता। वे बातें मुझे इस तरह तकलीफ़ दे रही थी, मुझे खुद ही लगने लगा था मुझे ऐसा कुछ ज़रूर होगा जिससे मेरे माँ बाप का नाम ख़राब हो जाएगा। मैं अपने माँ बाप की इज्जत ख़राब कर दूँगी। शायद मेरे माथे पर यही सब लिखा हुआ था। मैं इन बातों से पीछा छुड़ाने की कोशिश किया करती थी, मगर जब आईना देखती तो लोगों के शब्द मुझे याद आ जाते थे। एक दिन मम्मी सब्ज़ी लेने घर से बाहर गई हुई थी, जबकि मैं अपने घर में बैठी हुई थी। तभी हमारे घर के दरवाजे पर किसी की आने की आहट हुई। मैंने ये सोचकर दरवाज़ा खोल दिया, शायद मम्मी आई होंगी, मगर सामने तो जाना पहचाना चेहरा खड़ा था। हम नए इलाके में आए थे, यहाँ पर सिर्फ एक ही आदमी था जिसको हम जानते थे और वह हमारा मकान मालिक था। वह मेरी तरफ देखकर मुस्कुराने लगा, बोला, गुड़िया तुम्हारी माँ कहाँ है? मैं बोली, वह तो घर पर नहीं है, बाज़ार तक गई हुई हैं, आप अंदर आ जाइए। मकान मालिक नामे सिर हिलाया और बोला, नहीं, जब तुम्हारी मम्मी आ जाएंगी तो मैं फिर से चक्कर लगा लूँगा। मैं बोली कि आपको दोबारा परेशानी उठानी पड़ेगी, मम्मी बस आने ही वाली होंगी, तब तक मैं आपके लिए चाय पानी का इंतज़ाम कर दूँगी। मकान मालिक कहने लगा, जीती रहो बेटी। उसने मेरे सर पर हाथ रखा और वापस चला गया। मुझे उसका ये अंदाज़ बहुत अच्छा लगा था। पापा के देहांत के बाद ये पहला आदमी था जिसने इतनी इज्जत से बात की थी। मम्मी जब आई तो मैंने उनको सारी बात बता दी थी। मम्मी मुस्कुराने लगी और बोली, अच्छे दिल के लोग ऐसे ही होते हैं, जब बेटियां घर में अकेली होती हैं तो वह घर में नहीं आते, और तुम भी किसी को भी घर में आने की परमिशन मत दिया करो। फिर मम्मी कहने लगी, एक महीना हो गया है, वे शायद किराया लेने आए होंगे। मैं बोली, आप हर महीने का किराया कहाँ से दोगी, हमारा गुजर बसर कैसे होगा? मम्मी कहने लगी, तुम अपने छोटे से दिमाग पर ज़्यादा जोर मत दिया करो। मैंने पहले वाला घर बेच दिया है जिसमें हम पहले रहा करते थे, वह पैसे मैंने बैंक में जमा कर दिया है। हमारे पास अच्छा खासा बैंक बैलेंस है, यहाँ तक कि मैं तुम्हारी शादी भी अच्छे तरीके से कर सकूँगी। तुम अब अठारह साल की होने वाली हो। मैंने तुम्हारे लिए एक लड़का भी पसंद कर लिया है, उसकी उम्र इक्कीस साल की है, वह बहुत अच्छा लड़का है, तुम्हारी शादी उससे कर दूँगी। मैं मम्मी की बात सुनकर शर्मा गई थी। अब मुझे अपनी शादी का ख्याल आने लगा था। वह दिन कैसा होगा जब मैं दुल्हन बनूंगी, न जाने मेरा दूल्हा कैसा होगा। पढ़ाई तो मेरी अधूरी रह गई थी, हालात ही कुछ ऐसे बन गए थे कि आगे पढ़ाई नहीं कर सकी थी। अब मैं चाहती थी कि मेरी शादी हो जाए। इस नए इलाके में हमारा किसी के घर भी आना जाना नहीं था। मैं घर में पड़ी सारा दिन बोर हो जाती थी। एक दिन हमारे घर पर फिर से किसी की आने की आहट हुई तो मम्मी ने ही दरवाज़ा खोला था। मकान मालिक हमारे घर आया था। वह कहने लगा, मैं अपने घर की खिड़कियों की मरम्मत करवाना चाहता हूँ, ये ख़राब हो गई हैं। मम्मी ने परमिशन दे दी थी। अब इस काम की वजह से मकान मालिक को भी मज़दूरों के साथ हमारे घर आना जाना पड़ता था। एक दिन मम्मी कहने लगी, भाई साहब आप ना आया करें, मज़दूर अपना काम करके चले जाएंगे।
इस तरह आपको परेशानी नहीं होगी। मकान मालिक कहने लगा, बहन ऐसे अच्छा नहीं लगता, आप घर में अकेली औरत होती हैं, आप मेरे घर में रह रही हैं, मेरी जिम्मेदारी है और आजकल लोगों पर मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, इसलिए मुझे साथ आना जाना ही पड़ेगा। मुझे मकान मालिक की सोच बहुत अच्छी लगी थी। मम्मी कहने लगी, यह आदमी बहुत ही भला आदमी लगता है। एक दिन मजदूर के जाने के बाद मम्मी ने उन्हें चाय पर बुला लिया था। मैं चाय लेकर गई थी तो मकान मालिक कहने लगा, कौन सी क्लास में पढ़ती हो बेटी? मैंने ना में सिर हिला दिया और सोफे पर बैठ गई। मैंने उन्हें अपनी सारी दर्द भरी कहानी सुना दी थी। मैं बोली, पापा के देहांत के बाद हमारे रिश्तेदारों ने ऐसे हालात पैदा कर दिए थे, उनकी वजह से मेरी पढ़ाई भी अधूरी रह गई थी, हमें अपना इलाका भी छोड़ना पड़ा था। मकान मालिक कहने लगा, हाँ ऐसा ही होता है, कभी कभार हमें अपने इतने दुख देते हैं कि इंसान ने कभी उस चीज़ की उम्मीद भी नहीं की होती। मकान मालिक कहने लगा, मेरा नाम रामलाल है, मैं अपने ही लोगों के बातों का ही डसा हुआ हूँ। मैंने अपनी पसंद की शादी की थी। मैं अपनी पत्नी से बहुत मोहब्बत करता था, उसके खातिर जान भी देने को तैयार था, मगर फिर हमारे रिश्तेदारों से हमारी जोड़ी बर्दाश्त नहीं हुई और हम दोनों के बीच में फूट डाल दी थी, जिसका नतीजा बहुत भयानक निकला था। मैं आज भी वह सब कुछ सोचता हूँ तो दिल दहल जाता है। मैं आज साठ साल का हो गया हूँ, मगर आज तक मुझे सच्ची मोहब्बत नहीं मिली। फिर वह कहने लगा, तुम जिस किसी से भी शादी करना उसके साथ अच्छे से निभाना, मोहल्ला जैसा भी हो तुम हमेशा अपने पति का साथ निभाना। फिर मकान मालिक हमें अपना मोबाइल नंबर दिया और मम्मी से कहने लगा, जब भी किसी चीज़ की कोई ज़रूरत हो तो मुझे जल्दी से मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपकी मदद करने की कोशिश करूँगा। मैं मकान मालिक के बारे में सोचने लगी थी, न जाने रामपाल में ऐसा क्या था, मैं चाह कर भी उसे अपने दिमाग से झटक नहीं पा रही थी। रात हुई तो बारिश बरसने लगी थी। मम्मी तो सारे दिन की थकी हुई जल्दी से सो गई थी, जबकि मुझे नींद नहीं आ रही थी। मुझे पापा की बहुत ज़्यादा याद आ रही थी। जब बारिश होती थी तो हम तीनों मिलकर बहुत इंजॉय किया करते थे। मम्मी मेरे लिए पकौड़े बनाती थी, हम तीनों मिलकर खाते थे और बहुत सी बातें करते थे। मेरी सहेलियां भी अक्सर हमारे घर आया जाया करती थी। पापा हर दिवाली पर मुझे पैसे देते और कहते, अपनी दोस्तों के लिए गिफ्ट ले लो। हम एक दूसरे को गिफ्ट दिया करते थे। मेरे दोस्तों के माँ बाप मुझे बहुत प्यार करते थे, मुझे अपनी बेटी कहा करते थे। मगर फिर अचानक ही सब कुछ ख़त्म हो गया था। मेरी दादी और बुआ मिलकर हमारी जड़ें काट दी थी। मैं यही सब सोचकर रोने लगी थी। तब मुझे रामलाल अंकल की याद आ गई थी। मुझसे उम्र में बहुत ज़्यादा बड़ा था, वह तो मेरी मम्मी से भी बड़ा था, मगर उस बुढ़े की बातों से मुझे सुकून मिल जाता था। मैं यही सोचकर उसे मैसेज कर दिया करती थी। मैंने रामलाल को बताया, मैं बहुत ज़्यादा उदास हूँ, मैं अपने पापा को बहुत याद करती हूँ। वह कहने लगा, मेरा भी यही हाल है, मैं भी अपनी पत्नी को बहुत याद कर रहा हूँ। हम दोनों की हालत एक जैसी है। हम दोनों आपस में बातें कर रहे थे। रात ऐसे ही बीत गई थी और मुझे पता भी नहीं चला था। ज़िंदगी में पहली बार मैंने किसी के साथ रात भर जागकर बातें की थी। सुबह पूजा आराधना के टाइम मैं उठी थी, मम्मी मेरे पास ही बैठी हुई थी, इसलिए मैंने जल्दी से मोबाइल छुपा दिया था। मम्मी कहने लगी, क्या हुआ, तुम अभी तक जाग रही हो क्यों?
मम्मी दादी ने हमारे साथ जो भी कुछ किया, मैं चाह कर भी उसे भुला नहीं पा रही हूँ। आखिर हमने उनका क्या बिगाड़ा था, वह हमारी इतने दुश्मन बन गई थी। मम्मी की आंखों में आंसू आ गए थे। वह कहने लगी, संध्या बेटी, मैंने ये बात तुमसे हमेशा छुपा कर रखी थी। मैं नहीं चाहती थी कि तुम मेरे बारे में कुछ गलत सोचो। मैंने अपना पाप सबसे छुपाया हुआ था। असल में मैंने और तुम्हारे पापा ने घर से भागकर शादी की थी। तुम्हारी दादी अपनी सहेली की बेटी को अपनी बहू बनाना चाहती थी, मगर वह तुम्हारे पापा को बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। तुम्हारे पापा ने अपने घर वालों से मेरे बारे में बात की थी। तुम्हारी दादी और बुआ नहीं मान रहे थे और ना ही मेरे घर वाले मान रहे थे। इसी मजबूरी में हमने भागकर शादी कर ली थी। तुम्हारे पापा ने मुझे अपने घर में ले गए। तुम्हारी दादी ने मेरे मुंह पर थप्पड़ मार दिया और खड़े खड़े ही हमें घर से निकाल दिया था। फिर तुम्हारे पापा ने दूसरे मोहल्ले में एक घर खरीदा और हम लोग वहाँ पर रहने लगे थे। मोहल्ले वालों से भी दोस्ती हो गई थी और सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। मगर तुम्हारे पापा के देहांत के तीन महीने पहले ही ये सब लोग हमारे इसी मोहल्ले में आकर बस गए थे। मुझे क्या पता था कि ये लोग फिर से हमारा घर बर्बाद कर देंगे। उन्होंने तो हमारे साथ ऐसा किया जो कोई दुश्मन भी नहीं कर सकता। मम्मी की बातें सुनकर मैं दंग रह गई थी। मुझे पता नहीं था कि मेरी मम्मी ने घर से भागकर शादी की थी। खैर, मैंने इस बात को भुलाने की कोशिश की थी। अब रामपाल अंकल रोज़ हमारे घर आने जाने लगा था। अब मुझे उनसे मोहब्बत होने लगी थी। मुझे वो बहुत अच्छा लगने लगा था। मैं उसके बारे में सोचती रहती थी। मम्मी से चोरी चुपके उसके साथ बातें किया करती थी। कुछ साल के बाद ही मुझ पर इश्क का भूत सवार हो गया था। मैं तो रामपाल से मोहब्बत करने लगी थी और शादी करना चाहती थी। मैं उम्र के फ़र्क को भुलाकर उसे मोहब्बत देना चाहती थी जिसका वह हकदार था। मैंने अपनी मोहब्बत का इजहार जब रामपाल से किया था, वह कहने लगा, ये ठीक नहीं है, तुम अभी बहुत छोटी हो। मैं बोली, मुझसे शादी कर लो, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। वह बूढ़ा रामपाल मान गया था। मगर सबसे मुश्किल काम मेरी माँ को मनाना था। मम्मी को जब इस बात का पता चला तो वह हैरान रह गई। उन्होंने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा था। मैं फूट फूट कर रोने लगी थी। मैं बोली, मम्मी अगर आपने मुझे और रामपाल को जुदा करने की कोशिश की तो मैं भी वही सब करूंगी जो आपने अपनी जवानी में किया था। आपको पता होना चाहिए कि टाइम अपने आप को दोहराता है, शायद आपके लिए ये सब दोबारा देखना होगा। मम्मी मेरी धमकी सुनकर डर गई थी। वह फूट फूट कर रो रही थी कि मैं हर वक्त मम्मी पर दबाव डालती रहती थी। मम्मी ने मोहल्ले वाले से जब उस बूढ़े रामलाल के बारे में और जानकारी निकाली तो सब ने ही मना कर दिया और कहने लगी कि जानबूझकर अपनी बेटी को गड्ढे में मत फेंकना, नहीं तो उसका भी बूढ़ा वही हाल करेगा जो उसने अपनी पहली चार पत्नियों के साथ किया था। मम्मी ये बात सुनकर ही परेशान हो गई थी। वे कहने लगी, चार पत्नियां और मोहल्ले की औरतें कहने लगी, उस बूढ़े की पहले चार पत्नियां मर चुकी हैं, मगर इस बूढ़े की हर पत्नी के मरने के बाद वह पहले से भी ज़्यादा जवान हो जाता है। अब उसकी उम्र साठ साल की है, मगर वह कहीं से भी साठ साल का नज़र नहीं आता।
मैंने ये सब बातें सुन ली थी। मैं बोली, जो मर्जी हो जाए मैं शादी तो करूँगी रामलाल से ही। मम्मी बहुत रोई थी। उन्होंने मेरे आगे हाथ जोड़ दिए थे। मम्मी ने मुझे बार बार कहा, मैं तुम्हारे लिए इतना नौजवान और हैंडसम लड़का ढूंढा है, उसकी उम्र इक्कीस साल की है, तुम बस रामलाल को अपने दिल से निकाल दो। शायद मैं उनकी बात मान भी लेती, मगर मैंने कई साल अपने बारे में जो कुछ सुना था उसके बाद मुझे यही लगने लगा था कि मेरे माथे पर लिखा यही है कि मैं बेहया और बेशरम हूँ और अपने माँ बाप का नाम खराब कर दूँगी। मैंने मम्मी की कोई भी बात नहीं मानी थी। फिर मैंने जिद में आकर शादी कर ली थी। दुल्हन बनी बहुत खुश लग रही थी। ऐसे लगता था जैसे मुझे दुनिया की जहाँ खुशी मिल गई हो। थोड़ी देर के बाद रामलाल कमरे में आया और बोला, तुझे मालूम है कि मैं जवान क्यों नज़र आता हूँ? क्योंकि मेरी चार पत्नियाँ मेरा बहुत ख्याल रखती थी। अब तू भी उनसे कुछ सीख ले। ये कहता उसने बिस्तर की चादर खींची। मेरी नज़र नीचे पड़ते ही मेरी जान निकल गई थी, क्योंकि वहाँ बूढ़ा का। मैं हक्का बक्का बैठी रामलाल को देखने लगी थी। मैं बोली, ये सब क्या है? रामलाल मुस्कुराकर बोला, ये बहुत काम की चीज़ है। मेरे पास हमेशा जवान रहने का एक बहुत बड़ा टोटका है। इस सांडे के तेल को अगर कोई जवान लड़की अपने हाथों से मालिश करे, इस तेल में शहद और कई जड़ी बूटियां मिलाकर हर रात अपने पति की जिस्म की मालिश करेगी तो वह मर्द जवान रहेगा। मेरी चारों पत्नियां लेप लगाकर मालिश किया करती थी और देखो मैं आज भी जवान हूँ, तुम भी मेरे लिए ये सब करोगी। रामलाल ने मुझे सांडे का तेल लाकर दिया था और बोला, तुम अपना काम शुरू कर दो। मैं उसके व्यवहार को देखकर हैरान रह गई थी। मैं बोली, रामलाल आप ये क्या कर रहे हैं? मैं नई नवेली दुल्हन हूँ, मेरे भी कुछ अरमान हैं। रामलाल ने मेरा हाथ झटक दिया और बोला, तुम्हें अपने अरमान पूरे करने के लिए पूरी ज़िंदगी पड़ी है। मुझे यकीन नहीं आ रहा था। ये वही बुढ़ा रामलाल था जो मैसेज पर इस तरह खूबसूरत बातें किया करता था। अब यूं ही मेरी सारी रात मुश्किलों में गुजरने लगी थी। मुझे कहाँ इतने काम करने की आदत थी। मैं सारी रात उस सांडे के तेल को कई जड़ी बूटियों से बनाया करती थी। मेरे हाथों में छाले बन चुके थे। सुबह हुई तो रामलाल मुस्कुराकर बोला, तैयार हो जाओ, आज तुम्हें बहुत से लोग देखने आएंगे। मैंने रामलाल की बात मान ली थी, जबकि मैं इस तरह थकी हुई थी, जी कर रहा था मैं सो जाऊं। खैर, हमारे घर बहुत से लोग आए थे जो रामलाल से यही बात बार बार पूछ रहे थे, वैद्य जी आपकी पत्नी की उम्र कितनी है? रामलाल बता रहा था, अभी वो अठारह उन्नीस की होगी। फिर रामलाल आने वाले मेहमान को दूसरे कमरे में ले जाता। रामलाल ये काम तो किसी नौकरानी से भी करवा सकता था, मगर फिर भी वह सांडे का तेल मुझसे ही क्यों बनवाया करता था। शादी के रात रामलाल ने मुझसे कहा था कि तुम सांडे की तेल से मेरे पूरे बदन की मालिश किया करोगी, मगर उसने मुझसे एक बार भी मालिश नहीं करवाई थी। अब हर रात रामलाल मुझसे यही काम करवाता। पहले पहले तो मैंने उसकी मोहब्बत में ये सब किया करती थी, मगर अब मैं थकने लगी थी, इसलिए मैंने रामलाल से खूब झगड़ा किया। मैं ये सब नहीं कर सकती थी। रामलाल कहने लगा, तुम्हें डिवोर्स दे दूंगा। मैं डर गई थी, इसलिए चुपचाप उसका कहना मानती रही। सोचने पर मजबूर हो चुकी थी, आखिर रामलाल इतने ढेर सारे सांडे के तेल का क्या करता है। मैंने अब सोच लिया था ये राज मैं जान कर रहूँगी।
एक दिन हमारे घर एक आदमी आया तो रामलाल उसे दूसरे कमरे में ले गया। मैं चुप कर उन दोनों की बातें सुनने लगी थी। रामलाल बोला, ये तेल मैंने अपनी अठारह साल की पत्नी से बनवाई है, तुम इसको इस्तेमाल करने से बहुत जल्द जवान हो जाओगे। और वह आदमी बहुत खुश हुआ और ढेरों पैसे रामलाल को दे गया था। मुझे रामलाल पर शक हो गया था, इसलिए मैंने छानबीन करवाई थी। पता चला कि रामलाल एक नंबर का फ्रॉड था। अपने इलाके में वैद्य जी के नाम से मशहूर था। वह जानबूझकर कम उम्र की लड़कियों को अपने चिकनी चुपड़ी बातों में फंसाकर उनसे शादी कर लेता था। फिर लोगों से कहता कि मेरी कम उम्र की पत्नी इस सांडे के तेल को बनाती हैं, इस तेल को लगाने से कोई भी जवान हो सकता है, जबकि वह खुद जवान नज़र आने के लिए प्लास्टिक सर्जरी करवाया करता था। उसकी पिछली चार पत्नियां भी उसकी इन्हीं हरकतों से तंग आकर भाग चुकी थीं और उसने झूठा मशहूर कर दिया था वह मर गई है। वह लोगों को धोखे देकर दोनों हाथों से पैसे लूट रहा था। मैं ये सब जानकर बहुत शर्मिंदा हो गई थी। मैंने अपनी मम्मी से बात किया। उन्होंने मुझसे कहा कि तुम वापस आना चाहती हो तो आ जाओ, तुम्हें स्वीकार कर लूँगी। मैं वहाँ से भाग आई थी। मम्मी ने उस बूढ़े का घर छोड़कर दूसरा मकान किराए पर ले लिया था। मैंने उस बूढ़े से डिवोर्स भी ले ली थी। मेरी माँ मुझसे गले मिलकर बहुत रोई थी। अब मैं अक्सर सोचती हूँ कि अगर मेरी दादी ने मेरे बारे में इतनी गलत बातें मशहूर ना की होती, मैं कभी भी इस घर से भागने का सोच भी नहीं सकती थी। ये सारा सच है, ज़माने के लोगों की सोच और अफवाहें इंसान की ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा असर छोड़ देती है। इसलिए किसी के बारे में कुछ भी कहने से पहले सौ बार सोचना चाहिए। ये भी तो हो सकता है कि आपकी बातों की वजह से किसी की ज़िंदगी ख़राब हो जाए। आपको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उसकी ज़िंदगी तो तबाह होकर और बर्बाद हो जाएगी। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं हम अपनी कल की एक नई दिलचस्प कहानी के साथ। मुझ पर सदा अपना प्यार और स्नेह बनाए रखें। सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार दोस्तों।